नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का saudaghar के आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे mantra Montana प्रोजेक्ट डिटेल को, जिसको कि code name made for me के नाम से प्रमोट किया जा रहा है। दोस्तों पिछले कड़ी में आपने देखा पार्ट वन में इसकी रोड कनेक्टिविटी क्या है, विश्रांतवाड़ी के साइड से Dhanori होते हुए हम प्रोजेक्ट तक पहुंचे। इस वीडियो में हम जानेंगे कि प्रोजेक्ट में कॉन्फ़िगरेशंस क्या क्या हैं, इनके प्राइसेस क्या होंगे, इसमें प्रोज क्या है, कॉन्स क्या है, किन्हें परचेज करना चाहिए, इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा हो सकता है या नहीं, ये सारी जानकारी लेंगे। सबसे पहले आइए चलते हैं ग्राउंड जीरो पे और देख लेते हैं अभी इसकी प्रेजेंट कंडीशन क्या है।
सामने आप ये जो रास्ता देख रहे हैं इसको मैंने रोड कनेक्टिविटी के वीडियो में कवर किया हुआ है। पीछे से ये रास्ता Dhanori विश्रांतवाड़ी की तरफ से आ रहा है और इसी रोड से mantra Montana प्रोजेक्ट, जिसको कि code name made for me के नाम से प्रमोट किया जा रहा है, उसकी कनेक्टिविटी इसी रास्ते से रहने वाली है। अभी आप सामने जो हिल देख रहे हैं ये the Bombay sappers हिल है और इसके बगल में जो आप पूरा प्लॉट्स देखें ये इंडिविजुअल प्लॉट्स हैं जो फ्यूचर में कंस्ट्रक्ट होंगे, यहाँ पे भी बाकी प्रोजेक्ट्स आएंगे। सामने से ये रास्ता आपको जो है प्रोजेक्ट की तरफ ले जा रहा है। राइट साइड में भी थोड़ा सा मंत्रा का लैंड है और लेफ्ट साइड में मेजर लैंड चंक है अबाउट एट एकर्स का, जहाँ पे कंस्ट्रक्शन होना है। अभी आप ये जो सामने देख रहे हैं यहाँ पे, जैसा मैंने आपको बताया, थोड़ा लैंड चंक यहाँ पे भी मंत्रा का है। चलिए एक बार प्रोजेक्ट के अंदर चलते हैं और देखते हैं यहाँ पे अभी क्या प्रेजेंट कंडीशन है। अभी जो आप सामने कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं ये क्लब हाउस, सेल्स ऑफिस और सैंपल फ्लैट का काम चालू है। अगर आप इस साइड में देखें तो यहाँ पे मेन एंट्री का काम चालू है, जहाँ पे एंटर करते ही राइट साइड में आपको रो हाउसेज मिल जाते हैं और लेफ्ट साइड में सारे बिल्डिंग्स का कंस्ट्रक्शन रहेगा। पीछे आप जो ढेर सारे कंस्ट्रक्शन देख रहे हैं उनकी कनेक्टिविटी पोरवाल रोड से है। सामने अभी आप देख रहे हैं नेती एविटा और प्राइड आसियाना। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्लब हाउस के लोकेशन पे चलते हैं और देखते हैं वहाँ पे क्या कुछ रहने वाला है। तो ये आ गए हम लोग क्लब हाउस के एरिया में। सामने आप जो देख रहे हैं यहाँ पे स्विमिंग पूल रहेगा और इसके पीछे भी बिल्डिंग्स रहेंगी। जहाँ पे आप अभी जे सी बी देख रहे हैं वहाँ पे पूरा बिल्डिंग्स का काम होगा फ्यूचर में। अभी यहाँ पे सात सौ चालीस स्क्वायर फीट कारपेट का टू बी एच के और पंद्रह सौ पचास स्क्वायर फीट कारपेट का रो हाउस ओपन किया गया है सेल के लिए। अभी एक बार मैं आपको दिखा दूं मैप पे हम कहाँ हैं। जिसमें जो आप स्विमिंग पूल का एरिया देख रहे हैं उस जगह पे खड़े होकर मैं वीडियो बना रहा हूं। अभी जो आप ये सेक्शन देख रहे हैं ये पूरा यहाँ पे रो हाउसेज रहेगा, जहाँ पे आप पूरा शेड लगा हुआ, पतरा लगा हुआ देख रहे हैं व्हाइट एंड ग्रीन कलर में। ये आपका अभी सैंपल फ्लैट का काम चालू है। सैंपल फ्लैट के बाद यहाँ पे बना है क्लब हाउस, जो कि अभी सेल्स ऑफिस के लिए यूज किया जाएगा। तो एक तरीके से हम लोग अभी खड़े हैं एमिनिटीज़ एरिया में। तो आइए एक बार चल के लेआउट को एक्सप्लोर कर लेते हैं। रो हाउस के लेआउट को देखें तो ग्राउंड फ्लोर पे आपको हॉल, किचन और एक बेडरूम दिया जा रहा है। अगर हम फर्स्ट फ्लोर पे आएँ तो यहाँ पे दो बेडरूम है, अटैच टॉयलेट है और टेरेस दिया जा रहा है। सेकंड फ्लोर पे हम देखें तो एक बड़ा बेडरूम है और सामने बड़ा टेरेस दिया जा रहा है। इसके टोटल यूजेबल एरिया को समझें तो वो है अठारह सौ तिरानवे स्क्वायर फीट और इसका पैकेज स्टार्ट होता है एक पॉइंट पाँच पाँच करोड़ से।
चलिए एक बार फ्लैट के लेआउट को समझ लेते हैं। एक फ्लोर पे चार फ्लैट दिए जा रहे हैं। अभी जो इन्वेंट्री ओपन हुई है वो टू बी एच के की ओपन है। इसका कारपेट है सेवन हंड्रेड फोर्टी स्क्वायर feet और इसका स्टार्टिंग पैकेज है फिफ्टी थ्री लाख से, जो कि फिफ्टी सिक्स लाख तक वेरी करता है।
तो दोस्तों अभी आप लोगों ने देखा कि किस तरीके से ग्राउंड जीरो पे प्रोग्रेस है, वर्क प्रोग्रेस क्या है। अब हम जानेंगे इसमें यदि आपको बुक करना है तो इसका प्रोसेस क्या हो सकता है, इसमें जो एमिनिटीज सेलेक्ट करने की बात की जा रही थी वो कौन कौन से एमिनिटीज हैं। तो मैं पहले आपको दिखाना चाहूँगा ये फॉर्म, जिसको कि ई ओ I form कहते हैं। और ई ओ I form का मतलब है एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट। आप यहाँ देखें तो ये एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट का एक फॉर्म है जिसमें कि आपको अपना पूरा डिटेल फिल करना होता है, आपका नाम, को एप्लीकेंट्स का नाम, आपका प्रेफरेंस क्या है, ये सारी चीज़ें आप इसमें, किस सोर्स से आप आए हैं, चैनल पार्टनर का नाम क्या है, डिटेल्स ऑफ the फी, ये सारी चीज़ें आप जो चेक देंगे उसका क्या डिटेल्स यहाँ पे आप फिल करते हैं। इसमें से नीचे का ये पार्ट आपको मिल जाता है और ये पार्ट जो है बिल्डर के पास सबमिट कर दिया जाता है। जैसा कि इन्होंने लास्ट डेट बताया पच्चीस अगस्त तक ये जो है ई ओ आई को एक्सेप्ट करेंगे, एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट के फॉर्म को एक्सेप्ट करेंगे और उसके बाद ये अलॉटमेंट का प्रोसेस चालू करेंगे। तो इसमें इसके बाद मैं आपको बता दूं, जैसा मैंने आपको बताया, इसमें कुछ चीज़ें ऐसी कही जा रही हैं जिसमें आप एमिनिटीज़ को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसमें एमिनिटीज़ जो बेसिकली इनके पास हैं वो है एट एमिनिटीज़, जिसमें से कि जो ज़्यादा वोटेड एमिनिटीज़ होंगी उनको जो है यहाँ पे ये लोग कंस्ट्रक्ट करेंगे। उसमें आपको जैसे क्रेच दे रहे हैं, फर्स्ट एड रूम दे रहे हैं, guest room, indoor games, co working area है, मिनी थिएटर है, school bus drop off point है एंड ये आपके हॉबी एक्टिविटी रूम्स हैं। तो इसमें से जो हाईएस्ट वोटेड फाइव एमिनिटीज़ होंगे वो आपको प्रोवाइड करेंगे। ये आपको फॉर्म फिल करते वक्त सेलेक्ट करना होगा। तो ये बात की जा रही है जो कि आप code name made for me के नाम से जो प्रमोशन चालू है, चाहे रेडियो जिंगल या बाकी जगहों पे जो आप देख पा रहे होंगे, वो इसी एमिनिटीज़ की बात की जा रही है। इसमें मैं आपको बताता चलूँ कि मंत्रा पिछले लगभग दस से बारह साल से मार्केट में है और इन्होंने more than thirty projects market में डिलीवर किया है। इसके पहले ये पहले मैजेस्टिक के साथ जो है ज्वाइंट वेंचर में काम करते थे। अगर आप वाघोली में देखें तो इनके मैजेस्टिक सिटी है, मैजेस्टिक का है वो, then palm Atlantis जिसको कि ब्लेस ब्लेसिंग्स है, ये दोनों प्रोजेक्ट को मैजेस्टिक और मंत्रा ने मिलकर बनाया था। तो आप इसको बहुत अच्छा नहीं कह सकते हैं, बहुत ख़राब नहीं कह सकते हैं, बजट के हिसाब से एक अच्छा प्रोडक्ट है जिसे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो पोजीशन टाइमलाइन काफ़ी ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली अगर आपका इन हैंड कैश है, आपका ओन कंट्रीब्यूशन अच्छा है, तो आप इसको इन्वेस्टमेंट के लिए जा सकते हैं। और साथ ही साथ यदि आपका रहने का विचार है और आपके पास ओन कंट्रीब्यूशन कम है तो आप यहाँ पे टेन एटी टेन के स्कीम में भी जाके अपनी प्रॉपर्टी बुक कर सकते हैं। अभी इनिशियली आपको सिर्फ फिफ्टी वन थाउजेंड के चेक की जरूरत पड़ेगी कि आप इस ई ओ I form को फिल कर लीजिए, इससे कम में भी बिल्डर मान सकते हैं। आपको इससे जुड़ी और जानकारी चाहिए, इससे डिटेल में और जानना है तो आप हमें दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आपको हमारा यह प्रयास कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। यदि आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिए। जल्द मिलेंगे एक नए प्रोजेक्ट डिटेल के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।